हेलो दोस्तों कैसे हो आप सब आशा गरता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होगे तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि मच्छर खून क्यों चूसते हैं तो चलिए शुरू करते हैं मच्छर को एक हानिकारक कीट माना जाता है जो इंसान तथा अन्यजीव जन्तूओं का खून चूसकर जिन्दा रहते हैं ऐसा माना जाता है कि सिर्फ मादा मच्छर ही खून चूसती है अक्सर आपने देखा होगा कि मच्छर आपका खून चूसते हैं और फिर वो वहाँ से उड़कर भाग जाते हैं लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि मच्छर इंसानों का खून क्यों पीते हैं उन्हें आखिर ये आदत पड़ी कैसे पहले वैग्ञानिक भी सवालों के जवाब नहीं जानते थे लेकिन अब उन्होंने इसका जवाब ढून लिया है जो बेहत ही हैरान करने वाला है आपको जानकर हैरानी होगी कि पहले मच्छर खून नहीं पीते थे उनके अंदर एक वज़े से धीरे धीरे ये बदलाव आया है पहले तो आपको ये बता दे कि दुनिया भर में मच्छरों की कई प्रजातियां है उनी में से एक है अफरीका के एडीस एजिप्टी मच्छर इनकी वजह से ही जीका वाइरस फैलता है यही मच्छर डेंगू और पीला बुखार के कारण होते हैं कुछ वैग्यानिकों ने इनी मच्छर पर अध्यन किया था और उनको पता चला कि सभी प्रजातियों के मच्छर खून नहीं पीते हैं बलकि उनमें से कई अपना गुजारा करने के लिए अन्य चीजों को खाते पीते हैं प्रिंस्टन इन्वसिटी के रिसर्चर बताते हैं कि हमने सबसे पहले अफरीका के कुछ जगहों से एडीस एजिप्टी मच्छर के अंडे लिए और फिर उन अंडों से मच्छरों के निकलने का इंतिजार किया उसके बाद हमने उन मच्छरों को परियोक्षाला में बंद डिब्बों के अंदर इंसानों और अन्य जीवजंतों पर छोड़ दिया ताकि या समझा जा सके कि उनके खुन पीने की पध्धती क्या है इस दोरान हमें पता चला कि एडीस एजिप्टी मच्छरों की अलग अलग परजातियों का खान पान बिलकुल अलग था नौाह रोज का मानना है कि सारे मच्छर खुन नहीं पीते हैं वैसी जगें जहां पर गर्मी पढ़ती है या इलाका सुखा रहता है वहां पर आमतोर पर पानी की कमी होती हैं ऐसे में मच्छरों को प्रजनन करने के लिए नमी की जरूरत को पूरा करने के लिए मच्छर इं होती है लेकिन जैसे ही उन्हें पानी की कमी महसूस होने लगती है तो वो इंसानों या ने जीओं का खुन चुसना शुरू कर देते हैं यानि इससे साफ है कि मच्छर पानी की कमी को पूरा करने के लिए इंसानों या नेजिवों का खून पीते हैं तो आपको पता चल गया होगा कि मच्छर इंसान का खून क्यों पीते हैं तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें धन्यवाद